दोस्तों, अगर आप अपने व्हाट्सएप के स्टेटस के वीडियोस और photos को डाउनलोड करने के लिए किसी ऐप का यूज़ करते हैं तो आज मैं आपको यहाँ पे एक ट्रिक बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप बिना किसी ऐप का यूज़ किए हुए अपने स्टेटस के सारे वीडियोस और photos को अपने फ़ोन में डायरेक्टली डाउनलोड कर पाएंगे। यहाँ पे हमें क्या करना होता है, अपने फ़ोन के फाइल मैनेजर में जाना है। फाइल मैनेजर में जाने के बाद इंटरनल स्टोरेज में आप व्हाट्सएप के फोल्डर को ओपन करेंगे। तो यहाँ पे मैं यहाँ व्हाट्सएप के फोल्डर को ओपन कर लेता हूँ। व्हाट्सएप के फोल्डर को जैसे ही हम ओपन करते हैं तो यहाँ पे हमें कुछ ही फाइल शो होंगे। तो हमें यहाँ पे टोटल तीन फोल्डर शो हो रहे हैं। तो यहाँ पे आपको मीडिया के जो फोल्डर है उसे खोल लेना है। यहाँ पे अभी आपको कोई भी स्टेटस नाम से फोल्डर नहीं दिख रहा है। तो हमें क्या करना है, अपने फ़ोन में यहाँ पे ऊपर में हमें यहाँ पे थ्री जो आइकन्स दिख रहे हैं इस पर मैं क्लिक करूँगा और सेटिंग्स में जाऊँगा। आपके फ़ोन में जहाँ पे भी ये सेटिंग्स हो आप उसे ओपन कर लें। ओपन करने के बाद यहाँ पे शो हिडन फाइल का एक ऑप्शन मिलता है, उसे आप ऑन कर दें। ये शो हिडन फाइल्स जैसे हम ऑन कर देंगे तो स्टेटस नाम का एक फोल्डर हमें शो होने लगेगा। तो मैंने इसे यहाँ पे ऑन कर दिया और आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टेटस नाम का एक फोल्डर सबसे ऊपर में हमें दिख रहा है। तो इसे क्या करना है, हम स्टेटस नाम के इस जो फोल्डर है इसे ओपन करेंगे और यहाँ पे हम देखेंगे जितने भी हमारे सारे स्टेटस के photos या वीडियोस थे वो पहले से यहाँ पे डाउनलोडेड होते हैं। तो आप इसे कॉपी यहाँ से कर सकते हैं और किसी दूसरे फोल्डर में सेव करके रख सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसे अभी प्लीज़ लाइक करें और इसी तरह के टिप्स एंड ट्रिक्स के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.